ही अब कोरोना वायरस से लड़ने के लिए आयुर्वेद के जानकारों ने भी कमर कस ली। रोग के उपचार से ज्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर उससे बचाव पर जोर दिया जाता है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और कोरोना महामारी के दौरान MTTV India पर आपका स्वागत है। हम इस समय आपके लिए कोरोना महामारी से जुड़ी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आ रहे हैं। पर राहत की खबर यह है कि इससे इक्यानवे हज़ार नौ सौ से अधिक मरीज ठीक भी हो चुके हैं। इसके साथ ही अब कोरोना वायरस से लड़ने के लिए आयुर्वेद के जानकारों ने भी कमर कस ली है। हालांकि आयुर्वेद में भी इसका कोई इलाज अभी तक नहीं मिला है और साथ ही आयुर्वेद में कोरोना नामक किसी बीमारी का उल्लेख भी नहीं है, लेकिन संक्रमण और लक्षणों की समानता के आधार पर इस चिकित्सा पद्धति में इसकी तुलना वात-श्लैष्मिक ज्वर से की जा रही है। आपको बता दें कि आयुर्वेद में किसी भी रोग के उपचार से ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर उससे बचाव पर जोर दिया जाता है। इस बात को ध्यान में रखकर MTTV India भी कोशिश कर रहा है कि आपको कुछ ऐसे ही नुस्खों की जानकारी दी जाए जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। स्वामी रामदेव ने गिलोय की महत्वता को बताया है। उनके अनुसार गिलोय को पानी में उबालना चाहिए और फिर काली मिर्च, हल्दी और तुलसी के पत्ते उसमें मिलाने चाहिए। इसके बाद मिश्रण को गाढ़े रस के रूप में पीना चाहिए। इसके अलावा आप तुलसी के 20 पत्ते अच्छी तरह से साफ करके उन्हें एक गिलास पानी में उबालकर छान लें और फिर उस पानी में एक चम्मच पिसा हुआ अदरक और एक चौथाई दालचीनी चूर्ण डालकर पानी आधा रहने तक उबालें। उसे गुनगुना करके उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर चाय की तरह दिन में 2-3 बार पिए। हाँ, ये जरूर है कि ये ध्यान रख लें कि इसे बनाना ताज़ा ही है। इसके साथ ही आप तुलसी के 20 पत्ते, अदरक का एक छोटा टुकड़ा और 5 काली मिर्च को चाय में डालकर उबालें और उस चाय का सेवन करें। इसका सेवन सुबह और शाम के समय किया जा सकता है। 2 चाय के बीच में 10 से 12 घंटे का गैप अवश्य लगे। इसके अलावा रोजाना नहाने के बाद नाक में सरसों या तिल के तेल की एक एक बूंद अवश्य डालें। अगर आप किसी सार्वजनिक स्थान पर जा रहे हैं तो घर से निकलने से पहले ऐसा अवश्य करें। आप कपूर, इलायची और जावित्री का मिश्रण भी बना लें और इसे रुमाल में रखकर समय-समय पर सूंघते रहें। आप लौंग और बहेड़े के को देसी घी में भून कर रख लें, इन्हें समय-समय पर मुंह में रखकर चूसते रहें। साथ ही योग गुरु बाबा रामदेव ने प्रतिरोधात्मक क्षमता को बढ़ाने के लिए आसन और प्राणायाम पर भी जोर दिया है। उनके अनुसार 5 तरह के प्राणायाम कर श्वसन तंत्र को मजबूत किया जा सकता है, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। ये 5 प्राणायाम हैं: भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, भ्रामरी और उद्गीत। साथ ही इन्होंने सूर्य नमस्कार पर भी बल दिया है। MTTV India भी आप सभी से अपील करता है कि आप घर पर रहें, भीड़भाड़ में जाने से बचें, हल्का और ताज़ा भोजन करें, अफवाहों से दूर रहें और निरंतर हाथ धोते रहें। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।